नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम Babloo वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज देखेंगे यहाँ पर हम वो रहने वाला है BA 1st semester वालों का रहने वाला है फिजियोलॉजी का, ठीक है। फिजियोलॉजी के क्या देखने वाले हैं, MCQ क्वेश्चन पेपर देखने वाले हैं। तो बात करते हैं, ये दो पार्टों में डिवाइड होगा, एक होगा पार्ट नंबर फर्स्ट और एक हो जाएगा पार्ट नंबर अपना सेकंड रहने वाला है, ठीक है। तो बढ़ते हैं पार्ट नंबर फर्स्ट की ओर फटाफट, ठीक है। तो देखते हैं फर्स्ट यूनिट फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस प्रकार से हो जाता है। हाँ, तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस प्रकार से हो जाता है, इसको देखिएगा इसका आंसर भी क्या रहने वाला है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट होते हैं हमारे बहुविकल्पी क्वेश्चन, मतलब MCQ क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा पहला देखा है मनोविज्ञान का अर्थ, प्रकृति, क्षेत्र और प्रयोग के आधार पर क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस प्रकार से हो जाता है, फिजे प्लस लॉजिस का अर्थ क्या होगा, मनोविज्ञान, आत्मा का विज्ञान, विज्ञान या फिर मन का विज्ञान। तो फिजेस का अर्थ होता है अपना क्या, फिजे के अर्थ होता है आत्मा और लॉजिस का अर्थ क्या होता है, विज्ञान होता है। तो इसे क्या कहेंगे, फिजियोलॉजी को आत्मा का विज्ञान कहा जाता है, ठीक है। तो right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मनोविज्ञान की प्राचीनतम परिभाषा थी। मनोविज्ञान की प्राचीनतम परिभाषा क्या थी आपको बताना है, चेतना के विज्ञान के रूप में, व्यवहार के विज्ञान के रूप में, आत्मा के विज्ञान के रूप में या फिर मस्तिष्क के विज्ञान के रूप में। तो मनोविज्ञान की जो प्राचीनतम परिभाषा थी तो वो हो जाती है आत्मा के विज्ञान के रूप में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वप्रथम मनोविज्ञान को क्या माना गया है? सर्वप्रथम मनोविज्ञान को क्या माना गया है? आत्मा का विज्ञान, मस्तिष्क का विज्ञान, चेतना का विज्ञान या फिर अवचेतना का विज्ञान। तो राइट आंसर हो जाएगा आत्मा का विज्ञान इसे माना गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। प्लेटो के अनुसार मनोविज्ञान है क्या है? मस्तिष्क का विज्ञान, आत्मा का विज्ञान, चेतना का विज्ञान, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो प्लेटो थे उनके भी अनुसार जो मनोविज्ञान का अर्थ है वो क्या है, आत्मा का विज्ञान हो जाता है। Right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मनोविज्ञान की परिभाषा का आधुनिक रूप है, जो आधुनिक रूप है वर्तमान में वह क्या है, या फिर मनोविज्ञान का सर्वोत्तम अर्थ क्या होता है? मनोविज्ञान का सर्वोत्तम अर्थ क्या होता है या फिर आधुनिक परिभाषा क्या है वह पूछ रखा है। आधुनिक आधुनिक परिभाषा का आधुनिक रूप क्या है, ठीक है। तो इसको देखते हैं, चेतना का विज्ञान, मस्तिष्क का विज्ञान, आत्मा का विज्ञान या फिर व्यवहार का विज्ञान। तो इसके अनुसार जो होता है मनोविज्ञान का सर्वोत्तम अर्थ होता है व्यवहार का विज्ञान। क्या होता है भाई? व्यवहार का विज्ञान होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मनोविज्ञान आचरण तथा व्यवहार का यथार्थ विज्ञान है किसने कहा है? मनोविज्ञान आचरण तथा व्यवहार का, किसका? आचरण तथा व्यवहार का, ध्यान से देखिएगा, मनोविज्ञान जो है आचरण व्यवहार का यथार्थ विज्ञान है, यह किसने कहा था? तो पहला हो जाता है वुडवर्थ ने, थॉर्नडाइक ने, मैकडूगल ने या फिर हो जाता है कोहलर ने। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? राइट आंसर हो जाएगा मैकडूगल ने कहा था। क्या? आचरण, मनोविज्ञान को आचरण तथा व्यवहार का यथार्थ विज्ञान कहा था मैकडूगल ने, ठीक है। आगे देखते हैं, मनोविज्ञान व्यवहार तथा अनुभव का विज्ञान है, यह परिभाषा किसने दी थी?
अभी क्या दी? आचरण तथा व्यवहार का यथार्थ विज्ञान है। अब कह रहे हैं व्यवहार तथा अनुभव का विज्ञान है। यह परिभाषा किसने दी? स्किनर ने, मनकी मनकी ने, या फिर क्रो एवं क्रो ने, या फिर वुडवर्थ ने। तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्किनर ने दी थी। किसने? स्किनर ने दी थी। व्यवहार तथा अनुभव विज्ञान है, ये परिभाषा किसने दी? स्किनर ने। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है किसने कहा मनोविज्ञान मानव व्यवहार तथा मानव संबंधों का अध्ययन है। अब कह रहे हैं जो मानव मनोविज्ञान जो है मानव व्यवहार का तथा मानव संबंधों का अध्ययन है, यह किसने कहा? क्रो क्रो ने, बाट बाटसन ने, या फिर हो जाता है स्किनर ने, या फिर मैकडूगल ने। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो ये हो जाता है क्रो क्रो ने। किसने? क्रो क्रो ने कहा था कि मानव व्यवहार और मानव संबंधों का अध्ययन मनोविज्ञान है। और हमारे स्किनर ने कहा था व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है। और जो हो जाते हैं मैकडूगल ने कहा था आचरण और व्यवहार का विज्ञान है। तो ये तीनों परिभाषाएं बहुत पूछाती है एग्जाम में, महीने रट लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो ध्यान से देख लोगे, ठीक है, तो आपको क्या है सारे के सारे याद हो जाएंगे। अब मैं थोड़ा सा स्लोली पढ़ाऊंगा, ठीक है, बिल्कुल। तो बात करते हैं, सबसे पहले मनोविज्ञान ने अपनी आत्मा का त्याग किया, फिर उसने अपने मस्तिष्क का त्याग किया, उसके बाद उसने चेतना का त्याग किया, अब वह व्यवहार की विधि को स्वीकार करता है। किसने कहा है? स्किनर ने, पेस्टोलॉजी ने, वुडवर्थ ने, वाटसन ने। तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? वुडवर्थ ने कहा है। कौन सा? वुडवर्थ। आगे बढ़ते हैं, व्यवहार के मूल प्रवृत्ति सिद्धांत से कौन संबंधित है? जो व्यवहार का मूल प्रवृत्ति सिद्धांत था इससे संबंधित कौन हो जाते हैं? मैकडूगल, थॉर्नडाइक, स्किनर या फिर हो जाते हैं कोहलर। तो याद रखना जहां पर मां देखने को मिले मूल, तो यहां पर भी मां देख लेना, तो मैकडूगल ने दिया था, ठीक है, मैकडूगल इससे संबंधित हो जाते हैं। बात करते हैं यहां बिहेवियर नामक पुस्तक के लेखक हैं। बिहेवियर नामक पुस्तक के लेखक कौन है? बर्टसन, थॉर्नडाइक, पावलव, डार्विन। तो बस आपको देखना है बिहेवियर में बा, और यहां पर भी पहले देखना है बा, तो यहां पर क्या हो जाएगा भाई? ऑप्शन नंबर आ वाटसन ने लिखी है। आगे देखते हैं, यहां दे रखा है कि डिक्शनरी ऑफ फिजियोलॉजी पुस्तक किसने लिखी है? जो डिक्शनरी ऑफ फिजियोलॉजी पुस्तक है वह किसकी है? थॉर्नडाइक, लॉक, जेम्स ड्रेवर या फिर हो जाती है अपनी फ्रैंक। तो यहां पर हो जाएगा कौन सा? बिल्कुल राइट। तो यहां पर भी हमें क्या देखना है? डी देखना है, और यहां पर भी देखना है डी, डी से ड्रेवर बनेगा ना, ड्रेवर, बिल्कुल। तो इस प्रकार से क्या हो जाएगा? जेम्स ड्रेवर हो जाएगा, ठीक है, हिंट मिल गई हमें। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कह रहा है कि विश्व में मनोविज्ञान की प्रयोगशाला सर्वप्रथम कहाँ स्थापित की गई थी? लंदन में, वॉशिंगटन में, और देखा है तुम्हारा लिपजिंग में, या फिर हॉपकिंस में। तो कहाँ स्थापित की गई थी? विश्व में मनोविज्ञान की प्रयोगशाला सर्वप्रथम कहाँ स्थापित की गई थी? यह की गई थी लिपजिंग में। कहाँ पर? लिपजिंग में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला किसने स्थापित की? जो लिपजिंग में स्थापित की थी प्रयोगशाला, यह किसने की थी? विलियम वुंट ने, थॉर्नडाइक ने, कोहलर ने, स्किनर ने। तो ये हो जाते हैं विलियम वुंट ने। किसने? विलियम वुंट ने। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट रखा है मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला कब स्थापित की गई? तीनों क्वेश्चन एक से रिलेटेड हैं। मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला कब स्थापित की गई थी? 1860, अठारह सौ उनहत्तर, अठारह सौ उनासी, अठारह सौ तिरासी। तो ये की गई थी अठारह सौ उनासी में। तो तीनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट। कहाँ की गई थी? लपजिंग में। किसने की थी? विलियम वुंट ने। कब की थी? अठारह सौ उनहत्तर में। ठीक है, तीनों के तीनों क्वेश्चन एक ही से रिलेटेड आते हैं। आगे बढ़ते हैं, यहां देखा है भारतवर्ष में मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला कहां स्थापित की गई थी? अब भारत की बात कर रहे हैं तो भारत में कहां हुई थी? कलकत्ता, नई दिल्ली, मुंबई, चेन्नई। तो ये हुई थी कलकत्ता के अंतर्गत। आगे बढ़ते हैं, मनोविज्ञान निम्नलिखित में से किसका अध्ययन करता है? व्यवहार का, आत्मा का, मानव शरीर का, चेतना का। अभी हमने देखा था जो व्यवहार, जो मनोविज्ञान है उसका अर्थ क्या था? उसका अर्थ था व्यवहार। तो यह अध्ययन किसका करता है? व्यवहार का अध्ययन करता है। आत्मा की ओर मत जाइएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मनोविज्ञान की विधियां। आप देखेंगे मनोविज्ञान की विधियों से रिलेटेड क्वेश्चन। हाँ, तो क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फटाफट। फर्स्ट देखते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन हमारा मनोविज्ञान की विधियां से रिलेटेड क्वेश्चन पहला कौन सा हो जाता है? मनोविज्ञान की आत्मनिष्ठ विधि है। मनोविज्ञान की जो आत्मनिष्ठ विधि है वह कौन सी हो जाती है? प्रयोगात्मक विधि, प्रयोग प्रयोगात्मक विधि, प्रश्नावली विधि, ये देखा है अंतर्दर्शन विधि, या फिर जीवन इतिहास विधि। तो यहाँ पर कौन सी विधि हो जाएगी? वो हो जाएगी अंतर्दर्शन विधि। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है अपनी आत्मा में देखना अंतर्निरीक्षण है। अपनी आत्मा में देखना अंतर्निरीक्षण है, किसने कहा था? लॉक, स्किनर, एंजल या फिर रायबर्न ने। तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये क्या था? एंजल ने। किसने कहा था भाई? एंजल ने कहा था अपनी आत्मा में देखना अंतर्निरीक्षण है। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है अंतर्दर्शन विधि में किसका निरीक्षण किया जाता है? जो अंतर्दर्शन विधि है उसमें किसका निरीक्षण किया जाता है? दूसरों का, स्वयं का, पशुओं का या फिर पक्षियों का। तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो अंतर्दर्शन विधि में स्वयं का निरीक्षण किया जाता है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मनोविज्ञान की वास्तुनिष्ठ विधि है प्रयोगशाला विधि, प्रयोगात्मक विधि और जीवन इतिहास विधि, साक्षात्कार विधि, उपयुक्त सभी। तो देखा है मनोविज्ञान की वास्तुनिष्ठ विधि है तो वह कौन सी हो जाएंगी? तो यहाँ पर तो सभी हो जाएंगी। यहाँ पर क्या हो जाएंगी? सभी हो जाएंगी। प्रयोगशाला विधि भी हो जाएगी, जीवन इतिहास विधि भी हो जाएगी, साक्षात्कार विधि भी हो जाएगी। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा, ये सभी हो जाती हैं। आगे देखते हैं पूर्व निर्धारित दशाओं में मानवीय व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। पूर्व निर्धारित दशाओं में मानवीय व्यवहार का अध्ययन किया जाता है किसमें? अवलोकन विधि में, जीवन जीवन ऐतिहासिक विधि में, अब उपचारात्मक विधि में, प्रयोग सॉरी प्रयोगात्मक विधि में। तो राइट आंसर क्या होगा? पूर्व निर्धारित, पहले की निर्धारित दशाओं में मानव व्यवहार का अध्ययन किया जाता है प्रयोगात्मक विधि के अंतर्गत। किसके? प्रयोगात्मक विधि के अंतर्गत किया जाता है। आगे देखा है प्रयोगात्मक विधि में कितने चर या फिर यहां देखा है वेरिएबल होते हैं, तो यहां पर बताना है कौन सा राइट होगा, वेरिएबल। तो यहां पर देखा है प्रयोगशाला विधि में कितने चर होते हैं, तो भाई दो तीन चार पांच, तो ये होते हैं तीन चर होते हैं। कितने? तीन चर होते हैं। आगे दे रखा है नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रयोग विधि के प्रयोग विधि में अंतर्दर्शन रिपोर्ट किससे ली जाती है? जो अंतर्दर्शन रिपोर्ट होती है वो किससे ली जाती है? प्रयोगा प्रयोगकर्ता से, प्रयोज्य से, या फिर हो जाता है अपना निरीक्षण से, उपयुक्त सभी से। तो प्रयोग विधि में जो अंतर्दर्शन रिपोर्ट होती है वो किससे? प्रयोज्य से ली जाती है। किससे? प्रयोज्य से ली जाती है। तो राइट आंसर बा हो जाएगा। मनोविज्ञान की प्रयोगात्मक विधि का जनक कौन है? मनोविज्ञान की प्रयोगात्मक विधि का जनक कौन हो जाएगा? फ्राइड, वाटसन, बुट या फिर विलियम जेम्स। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? बिल्कुल, तो यहां पर बताना है भी अपना जो राइट आंसर हो जाएगा वह क्या रहने वाला है। ठीक है, बिल्कुल सही, जिन लोगों का आंसर आ चुका है बुट, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। मनोविज्ञान की प्रयोगात्मक विधि के जनक कौन है? बुट हो जाते हैं, विलियम बुट। आगे देखते हैं, यहां देखा है निरीक्षण विधि में किसका अधिक प्रयोग किया जाता है? कानों का, वाणी का, नेत्रों का, उपयुक्त सभी का। तो निरीक्षण विधि जो होती है इसमें अधिक प्रयोग किसका किया जाता है भाई? नेत्रों का अधिक प्रयोग किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखा है तुम्हारा अवधान तथा प्रत्यक्षीकरण पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन आपका इस प्रकार से हो जाता है, अवधान मस्तिष्क की शक्ति ना होकर संपूर्ण रूप से मस्तिष्क की क्रिया का क्रिया या अभिवृत्ति है, किसने कहा है? रोट ने, स्टाउट ने, स्टाउट ने या फिर बैलेंटाइन ने या फिर मन ने। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? देखो यहां देखा है अवधान मस्तिष्क की शक्ति ना होकर संपूर्ण रूप से मस्तिष्क की क्रिया या अभिवृत्ति है, ये कहा है किसने? बैलेंटाइन ने। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यह परिभाषा किसकी दी है? किसी दूसरी किसी दूसरी वस्तु के बजाय एक ही वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण अवधान है। किसने किया? स्किनर ने, थॉर्नडाइक ने, ग्रेट्स गेट्स ने, या फिर हो जाता है तुम्हारा बिलिम्ब ने। तो यहां पर राइट आंसर अपना डिलिम, डिम्बल ने। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? डिम्बल ही हो जाएंगे। क्या हो जाएगा? डिम्बल जी ही हो जाएंगे। यह परिभाषा किसने दी है? किसी दूसरी वस्तु के बजाय एक ही वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण अवधान है, यह कहा था डिम्बल जी ने। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है तुम्हारा, कौन ऐच्छिक अवधान को प्रभावित नहीं करता? कौन जो है वो ऐच्छिक अवधान को प्रभावित नहीं करता है? संकल्प शक्ति, शारीरिक शक्ति, उद्देश्य शक्ति, या फिर दे रखा है सामाजिक संतुलन। तो यहां पर कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है?
बिल्कुल देखा है कौन ऐच्छिक अवधान को प्रभावित नहीं करता है, तो भाई कौन नहीं करता है भाई, सामाजिक संतुलन नहीं करता है, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, क्या अवधान की आंतरिक दशा कौन सी है? जो अवधान है उसकी आंतरिक दशा कौन सी है? लक्ष्य, गति, आकार या फिर हो जाती है तीव्रता। तो उसको जो अवधान है उसकी जो आंतरिक दशा होती है वो होती है लक्ष्य। क्या होती है? लक्ष्य होती है। आगे देखते हैं निम्न में से कौन सी अवधान की आंतरिक दशा नहीं है, तो कौन सी नहीं आपको बताना है, आदत, उद्देश्य लक्ष्य, उद्दीपन की उद्दीपन में गति या अतीत अनुभव। तो कौन सा हो जाएगा भाई? वह हो जाएगा उद्दीपन गति। निम्नलिखित में से कौन सा अवधान की आंतरिक दशा नहीं है? तो कौन सी नहीं है? उद्दीपन की गति आंतरिक दशा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अवधान की बाह्य दशा कौन सी है? अवधान की बाह्य दशा कौन सी है? आप सोच रखा है रुचि, आवश्यकता, विषमता या फिर जिज्ञासा। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो वह क्या होगा? विषमता रहने वाली है। अवधान की बाह्य दशा कौन सी हो जाएगी? विषमता हो जाएगी। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से भ्रम क्या है? भ्रम जो है वो क्या है? उद्दीपक, उद्दीपक की अनुपस्थिति में संवेदना की अनुभूति, उद्दीपक की अशुद्धता प्रत्यक्षीकरण करना या फिर दे रखा है गलत प्रकार का विश्वास, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो निम्नलिखित में से भ्रम क्या है? भ्रम उद्दीपक की अनुपस्थिति में संवेदना की अनुभूति बिल्कुल नहीं है, भ्रम नहीं होता है। उद्दीपक की अशुद्ध प्रत्यक्षीकरण करना बिल्कुल सही, जो उद्दीपक उद्दीपक है उसका अशुद्ध प्रत्यक्षीकरण क्या कहलाता है? भ्रम कहलाता है। ये बिल्कुल राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा प्रत्यक्षात्मक संगठन का नियम है? तो निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्षात्मक संगठन का नियम हो जाता है? पहले देखा है समीपता, समानता, आच्छादन, उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा भाई? सभी लोग यहां पर आंसर देना है, तो ये हो जाएगा उपयुक्त सभी। क्या रहने वाला है? उपयुक्त सभी रहने वाला है। निम्न में से कौन सा अप्रत्यक्ष सॉरी प्रत्यक्ष संगठन का नियम है? तो हो जाता है तुम्हारा समीपता, समानता, आच्छादन। तो राइट आंसर क्या जाएगा? उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, प्रत्यक्षीकरण के संगठन के नियम मनोविज्ञान के किस संप्रदाय की देन है? पहले देखा है तुम्हारा संरचनावाद, फिर देखा है गेस्टाल्ट, फिर देखा है तुम्हारा प्रक्रिया प्राकार्यवाद, फिर देखा है व्यवहारवाद। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो देखा है प्रत्यक्षीकरण के संगठन के संगठन के नियम मनोविज्ञान के किस संप्रदाय की देन है? तो हो जाते हैं गेस्टाल्ट की। किसके? गेस्टाल्ट की देन यहाँ पर रहने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं फोर, फोर में क्या देखने को मिलेगा हमें? अधिगम या फिर सीखना देखने को मिलता है। तो बात करते हैं निम्नलिखित में से सीखने का सबसे उपयुक्त अर्थ है व्यावहारिक में प्रगतिशील परिवर्तन या फिर ज्ञानार्जन या फिर रखा है समाज समस्या का समाधान या क्षमताओं का विकास। तो निम्नलिखित में से सीखने का सबसे उपयुक्त अर्थ क्या सा है? वह है व्यवहार में गतिशीलता परिवर्तन। व्यवहार में गतिशीलता परिवर्तन करना पड़ेगी तभी आप कुछ न किसी को सीख पाओगे। आगे बढ़ते हैं, अनुभव और अनुभव और प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन ही सीखना है, यह कथन किसका है? अनुभव और प्रशिक्षण प्रशिक्षण के द्वारा अनुभव और प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन ही सीखना है, यह कथन किसका है? तो यह कथन किसका हो जाएगा? पहला दे रखा है वुडवर्थ का, फिर दे रखा है तुम्हारा सिम्पसन का, फिर गेट्स एवं अन्य का, या क्रोन कैब का। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा गेट्स और अन्य का, गेट्स व अन्य का ये अपना हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखना है। सिर्फ रिवीजन है, एग्जाम के टाइम ये रिवीजन हो जाती है फटाफट, ठीक है, बिल्कुल। और आपको दो तीन बार इसे पढ़ लोगे तब भी आपको याद हो जाएगा। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड, सीखना आदतों ज्ञान अभिवृत्तियों का अर्जन है। क्या है? सीखना आदतों ज्ञान अभिवृत्तियों का सर्जन अर्जन है, यह किसने कहा है? वुडवर्थ ने, क्रो क्रो ने, क्रोन कैब ने, या फिर रखा है स्किनर ने। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? बिल्कुल सभी लोग भाई धुआं उड़ाते चलना है ना, बिल्कुल। यहां रखा है सीखना आदतों, सीखना आदतों ज्ञान तथा अभिवृत्ति का सर्जन किसने कहा है? यह कहा है अपने क्रो एवं क्रो ने। किसने? क्रो एवं क्रो ने यह कथन कहा है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कह रहा सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है। सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है, यह कथन किसका है? वुडवर्थ, स्किनर, क्रो क्रो और गेट्स बा अन्य। तो ये हो जाता है किसका? स्किनर का हो जाता है, ठीक है, किसका? स्किनर का हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, नवीन ज्ञान और नवीन प्रक्रियाओं को प्राप्त करने की प्रक्रिया सीखने की प्रक्रिया है। नवीन ज्ञान एवं नवीन प्रक्रियाओं को प्राप्त करने की प्रक्रिया सीखने की प्रक्रिया है, यह कथन किसका है? क्रो एवं क्रो का, स्किनर का, वुडवर्थ का, या फिर हो जाता है पावलव का। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा भाई? वो हो जाएगा वुडवर्थ का। किसका हो जाएगा? वुडवर्थ का रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, देखा है सीखना मुख्य रूप से निर्भर करता है। सीखना है वो मुख्य रूप से निर्भर किस पे करता है? परिपक्वता पर, आयु पर, वंशानुक्रम या फिर शारीरिक दक्षता पर। तो ये हो जाता है परिपक्वता पर निर्भर करता है सीखना। आगे बढ़ते हैं, सीखने के तीन प्राथमिक नियम किसने प्रतिपादित किए या सीखने के नियमों के मुख्य प्रतिपादक कौन है? पहला रखा है स्किनर, कोहलर, थॉर्नडाइक या फिर दे रखा है अपना पावलव। तो यहां पर हो जाता है कौन? तो वो हो जाते हैं थॉर्नडाइक। याद करना, थॉर्न मतलब थ्री, तो तीन नियम, ठीक है, कौन से? सीखने वाले। किसने दिए हैं? थॉर्नडाइक ने दिए हैं। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का नियम है? तो सीखने का नियम कौन से हैं? देखो सीम सीखने के नियम कौन कौन से हैं ये चेक कर लो। देखो यहां पर देखेगा, तत्परता का नियम बिल्कुल सही, अभ्यास का नियम बिल्कुल सही, प्रभाव का नियम बिल्कुल सही, तीनों के तीनों नियम हैं वही हो जाते हैं थॉर्नडाइक का नियम, ठीक है। तो बात करते हैं आगे, यहां पर उपयोग सभी होगा। ये देखा है सीखने का प्राथमिक नियम है। सीखने का जो प्राथमिक नियम है वो कौन सा है? आंशिक क्रिया का नियम, परिपक्वता का नियम, बहुप्रिया बहु प्रकृति प्रकृति सॉरी बहु प्रतिक्रिया का नियम या फिर अभ्यास का नियम। तो आपको बताना है कौन सा राइट होगा। तो सीखने का जो प्राथमिक नियम हो जाएगा वो हो जाएगा अभ्यास का नियम। कौन सा? अभ्यास का नियम हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, थॉर्नडाइक के अधिगम सिद्धांत का नाम बताइएगा।
थॉर्नडाइक के अधिगम सिद्धांत का नाम क्या है आपको बताना है। प्रयास व त्रुटि सिद्धांत, उद्दीपक प्रतिक्रिया सिद्धांत, संबंधवाद का सिद्धांत, उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी रहने वाले हैं। थॉर्नडाइक के अधिगम सिद्धांत का नाम क्या है? प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत भी कहते हैं, उद्दीपक प्रतिक्रिया का सिद्धांत भी कहते हैं, संबंधवाद का सिद्धांत भी कहा जाता है। तो right answer option number D उपयुक्त सभी रहने वाला है। सीखने के संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? तो सीखने के संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत के प्रवर्तक कौन हो जाते हैं या फिर अनुकूलित प्रतिक्रिया सिद्धांत के प्रतिपादक कौन हैं? पावलव, थॉर्नडाइक, कोहलर या फिर पियांजे। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही, तो राइट आंसर हो जाएगा पावलव हो जाते हैं। सीखने के संबद्ध प्रतिक्रिया सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है या फिर अनुकूलित अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत के प्रवर्तक कौन हो जाते हैं? तो वह हो जाते हैं पावलव जी। कौन हो जाते हैं? पावलव जी हो जाते हैं। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखा है पावलव के अधिगमन सिद्धांत को किस नाम से जाना जाता है? सामाजिक अधिगम सिद्धांत, अनुबंधित अनुक्रिया सिद्धांत, नैतिक नैमितिक अनुबंधन सिद्धांत, फिर देखा है प्रबलन सिद्धांत। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? पावलन के अधिगम सिद्धांत को किस नाम से जाना जाता है? तो वह जाना जाता है अनुबंधित अनुक्रिया सिद्धांत। कौन सा? अनुबंधित अनुक्रिया सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सीखने के सूझ सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? सीखने के सूझ सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? अथवा अंतरराष्ट्रीय सॉरी अंतर्दृष्टि द्वारा सीखना सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। फिर देखते हैं दोबारा, ठीक है, यहाँ पर कंफ्यूज हो गया। देखा है सीखने के सूझ सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया, याद रखा है अंतर्दृष्टि द्वारा सीखना सिद्धांत प्रतिपादक किसने किया। दोनों बात एक ही है, सूझ लिख दो या अंतर्दृष्टि द्वारा सीखने का सिद्धांत लिख दो। तो किसने दिया था? स्किनर ने, जॉन ड्यूवी ने, या फिर दे रखा है थॉर्नडाइक ने, थॉर्नडाइक ने, या फिर हो जाता है कोहलर ने। तो यह किसने दिया था? आपको यहां पर आंसर देना है। तो यह दिया था अपने कोहलर ने। किसने? कोहलर ने दिया था। आगे बढ़ते हैं, पावलव का प्रयोग आधारित है। पावलव का जो प्रयोग है वो किस पर आधारित है? कुत्ते पर, बिल्ली पर, बंदर पर, कबूतर पर। तो ये हो जाता है अपने कुत्ते पर आधारित। आगे बढ़ते हैं, सीखने की क्रिया प्रश्न, सीखने की सॉरी सीखने के क्रिया प्रसूत अनुबंध सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? सीखने के क्रिया प्रसूत अनुबंध सिद्धांत के प्रतिपादक कौन हो जाते हैं? आपको यहां पर बताना है। पहले देखा स्किनर, बी एन झा, मन तथा सी एल हल। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो वो हो जाते हैं स्किनर जी। कौन हो जाएंगे? स्किनर जी हो जाएंगे। सीखने की क्रिया प्रसूत अनुबंध सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? स्किनर जी अपने हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, अनुबंध पर किसने बल दिया? जो अनुबंध है उस पर किसने बल दिया था आपको बताना है। स्किनर, थॉर्नडाइक, कोहलर या फिर हल ने। तो किसने दिया था अनुबंध पर? अनुबंध पर किसने बल दिया था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? स्किनर ने बल दिया था। किसने? स्किनर ने बल दिया था अनुबंध पर। ठीक है, तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और बार बार एग्जाम में आपके रिपीटेड होते रहते हैं। आप देखेंगे स्मृति और क्या है विस्मृति। स्मृति मतलब याद रखना, विस्मृति मतलब भूल जाना। तो बात करते हैं, इनकी ओर बढ़ते हैं, यहां पर क्या रहने वाला है।
बिल्कुल फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, स्मृति के मुख्य अंग हैं कितने हैं? दो, चार, छह, सात। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो कितने हो जाएंगे भाई? स्मृति के जो अंग होते हैं वो चार अंग होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। स्मृति से तात्पर्य है अतीत की घटनाओं के अनुभव की कल्पना करना, इस तथ्य को पहचान लेना कि ये अतीतकालीन अनुभव है, यह परिभाषा है किसकी है आपको बताना है। ठीक है, मैकडूगल की, मन की, वुडवर्थ की या फिर रायबर्न की हो जाती है। देखा है स्मृति से तात्पर्य अतीत की घटनाओं के अनुभव की कल्पना करना तथा इस तथ्य को पहचानना, पहचान लेना कि ये अतीतकालीन अनुभव है, यह परिभाषा किसकी हो जाती है यहां पर आपको बताना है। तो ये हो जाएगी किसकी? मैकडूगल की रहने वाली है। किसकी? मैकडूगल की रहने वाली है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। नेक्स्ट देखा है स्मृति का प्रथम सोपान कौन सा है? जो स्मृति है उसका प्रथम सोपान कौन सा है? धारण, सीखना, पुनर्स्मरण या फिर पहचान। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? स्मृति का प्रथम सोपान होता है भाई सीखना। क्या होता है? सीखना होता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर अपना क्या हो जाएगा? यहां देखा है स्मृति पर, स्मृति पर किस मनोवैज्ञानिक ने प्रयोग किया है? आपको बताना है एम्बिंगहॉग, एम्बिंगहॉस ने, या फिर हो जाता है फ्राइड, थॉर्नडाइक, स्किनर। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो स्मृति पर किस वैज्ञान, किस मनोवैज्ञानिक ने प्रयोग किया है? तो वह किया है एबिंगहॉस ने। किसने? एबिंगहॉस ने किया है। आगे बढ़ते हैं। जो बात, जो बात पहले सीखी जा चुकी है उसे स्मरण कर, स्मरण रखना ही स्मृति है। जो बात पहले सीखी जा चुकी है उसे स्मरण रखना ही स्मृति है, मतलब याद रखना ही स्मृति है। यह परिभाषा किसने दी है? वुडवर्थ, बिने, रायबर्न या फिर विलियम जेम्स। तो ये किसने दी है भाई? वुडवर्थ ने दी है। किसने? वुडवर्थ ने दी है। आगे देखते हैं, अर्जित अनुभवों के, अर्जित अनुभवों के प्रत्यास्मरण की सफल, असफलता ही स्मृति है। सॉरी, यहां विस्मृति की बात कर रहा है, देखिएगा, अर्जित अनुभवों के प्रत्यास्मरण की असफलता ही विस्मृति है, किसने कहा था? मन ने, क्रोक्रो ने, वुडवर्थ ने या फिर ड्रेगर ने? तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? मन ने कहा था। किसने कहा था? मन ने कहा था कि अर्जित अनुभवों के प्रत्यास्मरण की असफलता ही विस्मृति है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यदि कोई अपने दु, अपने दुखद अनुभवों की स्मृति से निकल निकाल देता है, जो उसके दुख हैं उन्हें अपने अनुभवों की स्मृति से निकाल देता है, तो उसे क्या कहते हैं? आपको बताना है। निष्क्रिय विस्मृति, सक्रिय विस्मृति या फिर हो जाता है धनात्मक विस्मरण या फिर विस्मरण। तो क्या कहेंगे? यदि कोई अपने दुखद अनुभवों को स्मृति से निकाल देता है तो उसे क्या कहते हैं? सक्रिय विस्मरण कहते हैं। क्या कहते हैं? सक्रिय विस्मरण कहते हैं। देखा है ऑन मेमोरी पुस्तक के लेखक हैं वुडवर्थ, एबिंगहॉस, फिर देखा है अपना विलियम जेम्स या फिर मैकडूगल। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? ऑन मेमोरी पुस्तक के लेखक कौन हो जाएंगे? तो वो हो जाएंगे अपने एबिंगहॉस। कौन हो जाएंगे? एबिंगहॉस के द्वारा लिखी गई है। आगे बढ़ते हैं, स्मृति स्मृति प्रक्रिया हेतु अधोलिखित में से कौन सा क्रम सही है? तो आपको भाई अक्षर तो याद होंगे ना, छोटा बड़ा तो याद ही होगा, बस इससे आपकी ट्रिक बना दूंगा इसके लिए, ठीक, कभी आप नहीं भूलोगे। तो आपको पहले क्या आएगा? पहले आएगा, उसके बाद क्या आएगा? ड़ा आएगा, उसके बाद क्या आएगा? ना आएगा, उसके बाद क्या आएगा? गा आएगा, बिल्कुल लास्ट में क्या आएगा ना। तो इस प्रकार सबसे पहले तो आता है, उसके बाद ड़ा, उसके बाद ना, उसके बाद गया। तो ये सीरीज जो है फर्स्ट ही हमारी सही हो जाती है, ठीक है। तो ये ट्रिक आप याद कर लीजिएगा इसके लिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्व अनुभव को वर्तमान चेतना में लाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? जो पूर्व अनुभव होते हैं उन्हें वर्तमान में लाने की चेतना की चेतना जो होती है, चेतना में लाने की प्रक्रिया जो होती है वो क्या कहलाती है? प्रत्यक्षात्मक चिंतन या फिर अधिगम, स्मरण या फिर अवधान। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा भाई? फटाफट इसका आंसर दीजिएगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही भाई। तो वह क्या कहलाती है? वह कहलाती है स्मरण। क्या कहलाती है? स्मरण कहलाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अल्पकालिक स्मृति में कितने समय तक अनुभव रहते हैं? अगर आप सोचना चाहो कि कितने भी बुरे वक्त हो अपने पीछे वाले, उन्हें सोचना चाहो तो ओनली तीस सेकंड तक ही उन्हें अपने मन में रख सकते हो। आगे बढ़ते हैं, विस्मरण पर सर्वप्रथम प्रयोगात्मक अध्ययन किसने किया? विस्मरण पर सर्वप्रथम प्रयोगात्मक अध्ययन किसने किया था? एबिंगहॉस, रीड, वुडवर्थ या फिर देखा है म्यूलर म्यूलर पिलजेन सॉरी म्यूलर पिलजे पिलजेकर ने। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? बिल्कुल तो वह हो जाएगा एबिंगहॉस। क्या हो जाएगा? एबिंगहॉस यहां पर बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, निम्न में से कौन सा स्मृति का तत्व नहीं है? सहचार्य, कूट संकेतन, संचयन याद रखा है पुनः प्राप्ति। तो यहां पर बताना है कौन सा नहीं, निम्न में से कौन सा स्मृति का तत्व नहीं है। तो वह कौन सा नहीं है? संचय या सहचार्य? भाई सहचार्य नहीं है। कौन सा? सहचार्य नहीं है। संचय स्मृति का है और कूट संकचन इसका भी हो जाता है और पुनः प्राप्ति भी स्मृति का तत्व है। आगे बढ़ते हैं, रखा है दीर्घकालिक स्मृति के अंतर्गत कौन सी स्मृति नहीं आती है? दीर्घकालिक स्मृति के अंतर्गत कौन सी स्मृति नहीं आती है? पहला देखा है प्रसांगिक प्रासंगिक स्मृति, प्रतिबंध प्रतिबंधित सॉरी प्रतिध्वनिक स्मृति, प्रतिणात्मक स्मृति या फिर अर्थगत स्मृति। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो प्रतिध्वनिक स्मृति यहां पर बिल्कुल राइट हो जाएगा, यह नहीं आती है। आगे देखते हैं, विस्मृति के अभिप्रेरणात्मक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? विस्मृति के अभिप्रेरणात्मक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? फ्राइड, एबिंगहॉस, मैग्यू या फिर होता है वुडवर्थ ने। तो यहाँ पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा फ्राइड। कौन हो जाएगा? फ्राइड। तो स्मृति के अभिप्रेरणात्मक सिद्धांत सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? फ्राइड ने किया था। आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां देखा है प्रतिध्वनिक स्मृति है, जो प्रतिध्वनिक है वह स्मृति कौन सी हो जाती है? अल्पकालिक स्मृति, दीर्घकालिक स्मृति, संवेदी स्मृति या फिर इनमें से कोई नहीं। तो वह हो जाएगी अपनी संवेदी स्मृति। ठीक है, प्रतिध्वनिक स्मृति कौन सी होती है? संवेदिक स्मृति होती है। आगे, और ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, जब पूर्व अनुभव को वर्तमान में चेतना में लाने की असफलता होती है तो क्या कहते हैं? अधिगम, स्मरण, धारण या फिर विस्मरण। तो इसे कहेंगे भाई विस्मरण, क्योंकि याद नहीं आ रहा है। इस प्रकार से हमने फाइव पॉइंट कर लिए कवर, चार पॉइंट और रह गए हैं, वो देखेंगे पार्ट नंबर किसमें, सेकंड में देखने वाले हैं। तब तक इन क्वेश्चनों को बहुत अच्छे प्रकार से कवर करना है। पार्ट नंबर फर्स्ट के लिए एक एक क्वेश्चन को बहुत अच्छे प्रकार से याद करना है। यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलने वाले हैं, तो फ्रेंड्स रट लीजिएगा इनके लिए। तब तक अगर आपको नोट्स चाहिए, पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है लिंक, वहां जाके डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स लाइक करो, शेयर करो, चैनल को कर दो सब्सक्राइब। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।